डी.एम ने वंडर एप्प प्रशिक्षण सह कार्यशाला को किया संबोधित, एन्टी शॉक गरमेंट का हुआ वितरण। वंडर ऐप पर गर्भवती महिलाओं की जांच प्रतिवेदन की पूरी जानकारी अपलोड करने से लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के क्षेत्रीय कार्यालय दरभंगा में आयोजित वंडर ऐप प्रशिक्षण सह कार्यशाला को संबोधित करते हुए जिला अधिकारी डॉक्टर त्यागराजन एसएम ने कहा कि वंडर ऐप पर कई मामले में पूरी तरह जानकारी अपलोड नहीं रहने के कारण प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से डीएमसीएच भेजे गए गर्भवती महिला के इलाज में कठिनाई उत्पन्न होती है। पूरी जानकारी रहने पर उस मरीज का सौ समय इलाज करना आसान होता है। उन्होंने कहा कि डीएमसीएच में स्त्री रोग विशेषज्ञ तथा स्त्री रोग विभागीय अध्यक्ष डॉक्टर कुमुदिनी झा एवं अन्य स्त्री रोग विशेषज्ञ चिकित्सकों के साथ की गई समीक्षा बैठक में इस तथ्य की जानकारी मिली कि कई मामले में भेजे गए रेफर्ड मरीज को कितनी मात्रा में खून की आवश्यकता है, कौन सी दवा का कितना डोज कब दिया गया, रक्तचाप या प्लस रेट प्रत्येक घंटा कितना रहा, ये जानकारियाँ नहीं रहती है। उन्होंने केयर इंडिया के द्वारा बनाए गए चेकलिस्ट में कार्यशाला में उपस्थित सभी को अवगत कराते हुए एक एक जानकारी का महत्व विस्तार से बताया तथा बताया कि किस जानकारी के नहीं रहने पर इलाज करने में कौन सी परेशानी उत्पन्न होती है। उन्होंने कहा कि पीपीएच, पोस्टपार्टम हेमोरेज, प्रसव पश्चात रक्त स्राव एवं ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर के मामले में रक्तचाप, ब्लड ग्रुप, प्लस रेट एवं हेमोग्लोबिन की जांच से संबंधित जानकारी यदि उपलब्ध रहे तो पता चलता है कि मरीज को कितनी मात्रा में खून की आवश्यकता है। प्रीक्लेम्पसिया में यूरिन में प्रोटीन की मात्रा और एक्लेम्पसिया में उच्च रक्तचाप के नियमित जांच प्रतिवेदन आवश्यक है ताकि संबंधित मरीज का सही तरीके से इलाज किया जा सके। इसी प्रकार की छोटी छोटी जानकारी नहीं रहने से रेफर्ड मरीज का डीएमसीएच में शीघ्रता से इलाज करने में परेशानी होती है। प्रीक्लेम्पसिया, एक्लेम्पसिया के चेकलिस्ट में संस्थान का नाम लिखा गया है कि नहीं, संस्थान की पूर्व सूचना वंडर के द्वारा दी गई है या नहीं, ईएमटी को मरीज का हैंडओवर के लिए निर्देशित किया गया है या नहीं, प्रीक्लेम्पसिया के संबंध में गर्भावस्था की अवधि अंकित की गई है कि नहीं, प्रोटीनूरिया के और ब्लड प्रेशर कितना है, कन्वल्जन की जानकारी दी गई है या नहीं, मैनेजमेंट के संबंध में मैक्सक्लव का लैंडिंग डोज कितना था तथा कब दिया गया है, हाइपरटेंसिव दवा दिया गया है या नहीं, महिलाओं को बाएं करवट लिटाया गया है या नहीं, ऑक्सीजन दिया गया है या नहीं, माउथ गैग लगाया गया है या नहीं, उसी प्रकार परिवहन के दौरान क्या ऑक्सीजन दिया गया है, यदि डीएमसीएच आने में दो घंटे से अधिक समय लगता है उस स्थिति में प्रति घंटे बीपीएफ प्लस रेट लिया गया है या नहीं तथा संस्थान को सूचित किया गया है या नहीं, ये जानकारी वंडर ऐप पर डालना अनिवार्य है। वंडर ऐप प्रशिक्षण सह कार्यशाला में पीपीएच के प्रबंधन के लिए पीपीएच नियंत्रण के लिए एंटी शॉक गारमेंट्स का वितरण भी किया गया। वंडर ऐप कार्यशाला में सभी प्रखंड के प्रभारी, चिकित्सा पदाधिकारी, प्रखंड स्वास्थ्य प्रबंधक एवं दो दो एएनएम शामिल हुए। इस अवसर पर civil surgeon doctor Sanjeev Kumar Sinha, DPM health Vishal Kumar, Care India के जिला समन्वयक डॉक्टर श्रद्धा झा उपस्थित थी।